ये देखे दोस्तों मैंने एक कटोडी साबुदाना लिया है साबुदाना को मैंने अच्छे से दोगे पांचे घंटे के लिए भिगो दिया था उसके बाद मैंने चन्नी में चान लिया करीपत्ता हरीमिज क्याफिकम अध्रप फ्राइ मुंफली एक कच्चा आलू जीरा का पाउ पाउडर आमचूर नमप तील पुदीना तेल दन्या और काली मिर्च का पाउडर दोस्तों मैंने अग्यास चला दिया है अब मैं पैन के अंदर तेल डालूंगी कमट डेट चमची थोड़ा सा तेल गरम होगा देखें दूस्तों तेल गरम हो चुका है अब मैं उसमें कच्चा आलू डालूंगी रच्चो से मिक्स करेंगी इसको थोड़ा साम गोल्डन ब्राउंड करेंगे कच्चे आलू को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है अब मैं इसको ठाब दूंगी दो तिन मिनित के लिए अब देखें दोस्ता हम देखनेंगे यह हो चुका है अब अब हम उसके अंदर डालेंगे करी पत्ता अग्दरप नील्च और कैप्सिकम अब अच्चा चान मिक्स करेंगे अब ताबु दाना डाल देंगे इसके अंदर नंपली भी डाल देंगे भून्या आउवा जीरे का पाउडर डालेंगे एक चम्मज धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मज आम चुर्वी डालेंगे एक चम्मज स्वादनुसा नमक और तील डाल देंगे एक चम्मज और काली मिर्च डालेंगे एक चम्मज का पाउडर डाईए अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे तील डलने से क्या होता है उसका तील का भी फ्लेवर आता है बहुत ही अच्छा लगता है अच्छे सम्में मिक्स कर लिया पूदीने के दो तिन पत्ते डाल देंगे पूदीने का भी फ्लेवर आता है और पूदीना भी बहुत अच्छा होता है पेट के लिए अब यह हमने फ्राइट कर लिया है अब इसके बाद हम है ना उसको स्टीम करेंगे देखे दोस्तों अब मैंने फ्राइम पैन में से निकालके साबू दाने की खिचरी को मैंने प्लेट में डाल दिया था अब मैं इसको स्टीम करोंगी 15 मिनिट के लिए देखे दोस्तों 15 मिनिट हो चुका है अब हम देखेंगे वाव यह देखे मेरा साबू दाने की खिचरी बन चुकी है अब मैं इसको बाल में सर्फ कर लो कि देखेंगे दोस्तों यह मेरे साबू दाने की खिचरी खाने के लिए रेडी है कैसा लगा यह मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीस लाइक जरूर कीजे और सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे झाल si दोईग जसको बाल में सर्फ कर लाईब पाल में सर्फ लाह बंऄ här झाल पाल में सक गया है झाल झाल